आधा किलो मलाई से दो किलो मक्खन निकालना। ये टाइटल पढ़कर शायद आप हैरान हो गए होंगे, पर यह सच है। अगर हम सही ढंग से मलाई का इस्तेमाल करें तो सच में हम आधा किलो मलाई में से दो किलो मक्खन निकाल सकते हैं। अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते रहेंगे तो आप भी ये सीख जाएँगे कि आधा किलो मलाई से दो किलो मक्खन कैसे निकालना है। बस हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है जब भी हम मलाई से मक्खन निकालें। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं कि इसके लिए हमें क्या करना है। अक्सर घरों में हम दूध के ऊपर से मलाई उतार कर उसे फ्रीजर में रख देते हैं ताकि उसका हम आने वाले टाइम में मक्खन निकाल पाएँ या हम देसी घी निकाल पाएँ। तो इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि उस मलाई को हम फ्रीजर में से निकाल कर उसे रूम टेम्परेचर पर ले आए। इसके लिए अगर मलाई जमी है तो कम से कम दो से तीन घंटे लगेंगे उसे नॉर्मल टेम्परेचर पे आने के लिए। ये देखिए, मैंने फ्रिज में से निकाल ली थी, अब ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर आ गई है। अब हम इसका निकालेंगे मक्खन। दोस्तों, इसके लिए जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी महत्वपूर्ण बात ये है कि हमें अपने शहर के टेम्परेचर के हिसाब से ही इसमें पानी का इस्तेमाल करना है। यानी कि अगर तो बहुत गर्मियाँ हैं तो इसमें हम ठंडे पानी, बहुत ज़्यादा चिल्ड पानी का इस्तेमाल करेंगे। और अगर बहुत ज़्यादा सर्दी है, जैसे कि नॉर्थ इंडिया में दिसंबर और जनवरी के दिनों में पड़ती है ठंड, तब हम इसमें थोड़ा सा गर्म पानी का इस्तेमाल करेंगे। और अगर नॉर्मल टेम्परेचर है आपके शहर का, जैसा कि नॉर्थ इंडिया में अक्टूबर नवंबर के महीने में होता है, तब हम इसमें नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अभी मौसम नवंबर का है तो मैंने इसमें नॉर्मल पानी डालूँगा। हम सबसे पहले इसे अपने मिक्सर ग्राइंडर या ब्लेंडर में डालकर एक गिलास पानी डालेंगे ताकि ये ग्राइंड होने लायक थोड़ी सी पतली हो जाए। तो आप देखेंगे कि कुछ ही, सिर्फ एक मिनट ही ब्लेंडर चलाने पर ये मलाई से मक्खन अपने आप आपको दिखाई देना शुरू हो जाएगा इस तरह से। ये देखिए दोस्तों, आपने कई बार ऐसा भी महसूस किया होगा कि आप बहुत इसको फेंटते हैं, यानी कि इसका बहुत देर तक ब्लेंडर चलाते हैं, तब भी मक्खन मलाई में से बाहर नहीं आता। वो सारा कारण ये है कि ये मलाई अपने सही टेम्परेचर पर नहीं है जब इसमें से मक्खन निकाला जा सके। तो जो मैंने पहले आपको बात बताई है वही इसका सही उपाय है कि हमें समय के हिसाब से इसको रूम टेम्परेचर पर लाना है और उसमें कौन सा पानी इस्तेमाल करना है। अब नवंबर का महीना है, इसमें मैं दो गिलास नॉर्मल पानी डालूँगा और सिर्फ इसे एक से दो मिनट मैं चलाऊँगा तो आपका आधा किलो मलाई में से दो किलो मक्खन आसानी से निकल आएगा, जिसका प्रत्यक्ष प्रमाण मैं अभी आपको दूँगा। ये देखिए, मक्खन अलग दिखाई देना शुरू हो गया है और पानी यानी कि बटर मिल्क जिसे आप कह सकते हैं वो अलग हो गई है। अब हम इसको बटर मिल्क यानी कि छाछ को और मक्खन को अलग निकाल लेते हैं। ये देखिए, आप इमेजिन ही नहीं कर पाएंगे कि इतनी थोड़ी सी मलाई के बाद इतना सारा मक्खन निकल सकता है। वो आपके सामने ही है, इसमें कोई कैमरा ट्रिक का इस्तेमाल नहीं किया गया। ये देखिए, ये वो कंटेनर है जिसमें मलाई थी, पूरी भरी हुई थी, और ये वो कंटेनर है जिसमें मक्खन निकला है लगभग उससे तीन या चार गुना ज़्यादा। तो दोस्तों, अब आप सीख ही गए होंगे कि समय के हिसाब से अगर आप मलाई में से मक्खन निकालने की कोशिश करें तो मलाई से चार गुना ज़्यादा मक्खन निकलेगा। ये इसका प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो दोस्तों, आप भी अपने घर की मलाई में से चार गुना मक्खन निकालने के लिए सक्षम हो गए हैं। आप घर पे मेरे इस बताए हुए फॉर्मूले का इस्तेमाल करिए और अगर ये सच निकले तब ये वीडियो अपने जानकारों को शेयर करिए ताकि वो भी वो भी अपनी मलाई का भरपूर इस्तेमाल कर सकें और लगभग मलाई से चार गुना ज़्यादा मक्खन निकाल सकें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।